लखनलाल जी है MP से, स्वागत है आपका हालो, जी सर सर मैं सेरोसिस के बारे मैं पूछना चाहता हूँ सुराईसिस हाँ, चीक किया अधिक एक ऐसा रोग जो देखने में ऐसा लगता है जिसे माता निकली आई चेचक माता कहते हैं जगा जगा दाने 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 माता तो दो चार छे दिन में ठीक हो जाती है दस दिन में ये ठीक नहीं होती, ये निकलती ही रहती है निकलती ही रहती है इस ऐसे रोग को हम सुराईसिस के नाम से जानते हैं तो इस रोग में एकनुस का काम करता बड़ा अच्छा और उसको कहते हैं नमक जैतून ये क्योंकि इसकिन रोग के लिए बहुत अच्छा है तो इसको इस्तमाल का तरीका ये है कि एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर दो गिलास पानी मिलाकर पुरे दिन में एक बार पिया जाए और एक ही बार पीते रहें दस पंदर दिन तक उससे फाइदा शिरू हो जाए तो एक ही बार रखके कम फाइदा हो तो दो बार भी ले सकते हैं इसके अलावा इसको इस तरह भी लिया जाता है कि एक चुटकी नमक जेतुन और आदा या एक चमच अलसी का पौडर, अलसी को पौडर बनाने के लिए हलका सा थोड़ा सा भून लें और उसका पौडर बना के रख लें वालसी का पौडर रखा और ये पानी पी है लेकिन इसमें छह साथ महीने भी लग जाते हैं इलाज में आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं फायदा उठा सकते हैं